अस्सलाम आलेकूम फ्रेंज आप सब कैसे हैं इन्साला ताला आप अपने घुरों में खुशोरा बाद हो गई अलम्दुलिल्ला से हम भी सब अच्चे हैं तो यहाँ पे खाना बनाने की तयारी चल रही है क्योंकि मेरे मामू के लड़के किसाधी थी तो मेरी सिस्टर उनके देवर, देवरानी, उनके बच्चे सब आये हुए थे तो दो फिर में तो हम वहाँ से खाना खाके आ गए थे तो अभी रात का टाइम है तो हम यहाँ पे ममा न बोला के आप सब यहीं पे खा लेंगे तो सब ने काम बाट लिये हैं और सब एक एक काम कर रहे हैं यहाँ पे मेरी सिस्टर आटा गूंद रही है और हम सब जिया कट कर रहे हैं इस तरह से हम सब मिलके काम कर लेंगे और यहाँ पे मेरी सिस्टर और मेरी भापी वो बना रहे हैं रोटिया और यहाँ पे चिकान अंगहरा की गिरेवी हमने तयार करने के लिए ओईल रखा था इसमें प्यास कड़ करके डाल दी है और लाल अखी मेर्च होती है ना साबुत मेर्च वो भी डाल दी है अदरक का एक पीज डाल दिया है और उसे अच्छे से भून लेंगे इसमें थोड़े से काजु भी डाले थे और लसन भी डाल दिया था और साइड में हमारी चाय भी बन रही है क्योंकि मेमान हो तो लेडिस तो जी काम में लगी रहती है तो उन्हें कुछ मालूम नहीं होता लेकिन जेंस लोगों को तो चाय चालो ही रहती है और यहाँ साबुत धन्या भी डाल दिया है और इसे अच्छे से भूनने देंगे और यहाँ पर आलू भी धो लिये हैं चिकन भी धो लिया है वो भी रख लिया है धो के अब इस प्याज में हम टमाटर डाल देंगे और इसे भी सोफ्ट होने देंगे देखिए यहां हमारे टमाटर भी सोट हो गए है बस थोड़ा ही इसमें कच्छापन बाकी है और सब साथ में होते हैं तो टाइम का तो पता नहीं चलता मेरी सिस्टर भी राजकोट से दो महिने बाद आई है यहां पर हल्दी पाउडर और धन्या जीरा पाउडर भी डाल दिया है और उनके बच्चे मासला से इतने अच्छे और प्यारे हैं कि सब खुस हो जाते हैं वो आते हैं तो मेरी अलड़क्या भी इतनी खुस होती है और ब एक साथ नहीं तो किसी को टैम कहां मिलता है अपने घर्म में से फुर्चत ही कहां मिलती है और यहां पर नमक भी डाल दिया था और लाल मीर्च पाउडर भी डाल दिया है अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारी लाल मीर्च चले नहीं देखिए अच्छ होने पर इसे हम मेक्सची में पीस लेंगे और अब इसी कड़ाएं में हम फिर से थोड़ा ओईल डाल देंगे और जो हमने चिकन वोस किया था वो और आलू हम डाल देंगे और इसे ढख कर पकने देंगे साध्यों में मजा तो बहुत ही आता है लेकिन अलग सी थकावट सी लग जाती है और देखिए चाय भी हमारी बन गई थी तो सब चैन्स लोगों को दे दी है और ग्रेवी भी ठंडियों ने रग दी है और हमारा चिकन भी शोफ्ट हो गया है आलू भी पक गई है और यहां पे चावल भी रख दिये थे पकने के लिए और चिकन के साथ तो राइस और चावल रोटी दोनों ही चाहिए होते है क्योंकि छोटे बच्चे है उन्होंको भी राइस चाहिए होता है और हम बड़े भी थोड़ा-थोड़ा खा लेंगे और फिर से हमारी चाई बनने रख दी थ सब चाई पिए जा रहे थे और एक बोलेगा कि हमें चाई पीने हैं तो सब का मन हो जाता है चाई पीने का तो फिर सब बोलते हैं हमें भी आधा कप दे देना हमें भी आधा कप दे देना इसलिए चाई थोड़ी थोड़ी बनाते हैं तो सब आधा-धा कप पी लेते हैं और यहां पे मेरी भापी सब को चाय दे देंगे और देखिए हमारा चिकन और आलो भी पक रहे हैं हम सब तयारी करके देते हैं मेरी सिस्टर को मेरी सिस्टर बेट के खाना बना लेते हैं हम निचे सब कटिंग करके इने दे देते हैं और यहां पर मेरी सिश्टर जो हमने ग्रेवी बनाई थी ना उसे पीस रहे हैं और देखिए यहां पर आलो और चिकन भी अच्छे से भून गए हैं और इनमें जो हमने जो ग्रेवी तयार की थे ना उसे मिक्सर में पीस के हम इसमें डाल देंगे आप एक बार जरूर यह चिकन ट्राय करना मास्यल्ला से इतना अच्छा बनता है और इसका कलर भी इतना अच्छा मास्यल्ला से आता है और इसमें थोड़ी सी हम कास्मेरी लाल मिर्च डालते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा कलर इसमें आ जाता है एकदम रेडवाला मुमा सबको पूझ रही थी आपको क्या खाना है सब बोल रहे थे कि आज खाना खाके दोफिर में आये हैं तो हमारा पेट बरा हुआ है तो बोले कि क्या खाना है आप बोलो तो मुझे समझ में आई कि आप सब लोगों को क्या खाना है और मेरी सिश्टर को भी खाना खाका वापस निकलना है इसलिए हम जल्दी जल्दी खाना बना रहे हैं क्योंकि उन्हें देवर और देवरानी और उनके बच्चे वो भी सब आये हुए हैं इसलिए उन्हें लेट ना हो जाए तो हम चल्दी-चल्दी सब काम कर रहे हैं और लाश्ट में हमें इसमें एक चममत लाल मिर्च पाउडर ओल डार लिया है ताखे इसका कलर अच्छा आ जाए ये कासमेदी लाल मिर्च पाउडर है माशायलह से इतना अच्छा बनाता और फिर हमने इसमें कसूरी मेती भी डाल दी है इससे भी इसका स्वात बढ़ जाता है और इसमें हमने मलाई भी दो चमत डाल दी है ताकि इसकी ग्रेवी एकदम से शोफ्ट लगे मुलायम आपके पास बटर हो तो आप बटर भी इसमें डाल सकते हैं यहाँ पे हरा धन्या भी डाल दिया है मेरी सिस्टर के बचे है सुरेन और सुजा उन्हें तो रुखना था और मेरे मामू ने भी भूल दिया था कि कलनी का है तो आप रुख जाओ तो उन्होंने बोला कि नहीं जाना है हमें जाना है क्योंकि इनके हस्बंड और उनकी सास जो है न वो घर पे है मेरी सिस्टर के सास से उनको भी प्रोब्लम है पेर की इसलिए वो नहीं रुख सकती यहाँ पे खाना तो तयार हो चुका है और एक सैट समो से तल रहे हैं और एक सैट पकोड़िया तल रहे हैं और मेरी सिस्टर बोल रही कि आप सब को खाने की तयारी कर दो तो खा ले तो दस्तर ख्वान लगा के सब बरतन ले लिए हैं और उन्हें खाना खाने बिठा दिया है क्योंकि अभी उन्हें राज को टेकलना है और ये मेथी की पकोड़िया बन रही है इसके पाद आलू की पकोड़ी और मिर्च की पकोड़ी भी बना लेगी मेरी सिस्टर और सब तयार हो गया है और आज मेरे बड़े भाई भी नहीं है वो भी काम से बाहिर गाम गई हुए हैं तो सब कोड़े के बीटे हैं मेरे छोटे भाई और यहां मेरे बड़े भावी है उनके भी बड़े भाईया आ गए हैं उन्हें भी एकजाम देना था इसलिए वो यहां पे आये होए हैं तो साथ में सब खाना खा लेंगे और आज सब में मान गर पे हैं इसलिए मेरे हस्बन को भी मैंने कॉल कर दिया था तो वो भी जल्दी आ गए हैं वरना तो वो लेट आते हैं क्योंकि अभी दिपावली की वज़े से उन्हें भी काम ज्यादा रहता है और बच्चे सब खेल रहे हैं सामे सब भावनात गुमने भी गए थे रोप वे देखने के लिए के मेरी सिष्टर ने नहीं देखा था इसलिए वो उनकी देवरानी और देवर और बच्चे और मेरा भाई इनको ले गए थे दिखाने के लिए और यहां हमारा चिकन अंगारा रेडी हो गया है और सबको प्ल और सबको खाने में भी बहुत मजा आया था और बहुत ही अच्छा लगा था तो देखिए यहां पे दस्तर ख्वान लग गया है और सब हम बरतन लगा रहे हैं यहां पे कचुंबर भी काड़ दिया है राइस चिकन पकोडियां समोसे रोटियां सब निकाल ली है और यह खाने बेड गए हैं यह सीजा है और यह मेरी सिस्टर है ना उनकी देवरानी के बच्चे है और मेरी सिस्टर को उनके घर जाना था इसलिए उनके देवर देवरानी उनके बच्चे को और मेरी सिस्टर को पहले हमने खाना खाने बिठा दिया था बाद में हम लोग भी ख तो हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हमें सपोर्ट कीजिएगा अल्ला हाफीज और अपने दूआओं में हमें याद करिएगा हम भी दूआ में आपको याद करेंगी चलिए अल्ला हाफीज